किसान भाइयों नमस्कार। मैं राजू राम राठौड़ जोधपुर राजस्थान से। आज आपको वेस्ट डिकम्पोजर का बहुत ही बेहतर परिणाम दिखाने जा रहा हूँ। मैंने मेरे खेत में हर फसल लगा रखी है जो हमारे ग्रामीण अंचल में होती है। पानी बहुत ज़्यादा फ्लोराइड वाला है, फिर भी वेस्ट डिकम्पोजर से हमें बहुत ही उत्तम, बहुत ही बढ़िया परिणाम आ रहा है और आया भी। मैं आज आपको सोगरी की फसल में जो मैंने एक उत्पाद बना के वेस्ट डिकम्पोजर के साथ स्प्रे किया था, छिड़काव किया था और ज़मीन में भी उस गोल का लिक्विड उचित मात्रा रख के दिया, जिसका परिणाम मुझे बहुत अच्छा आया है। और मैं आपको दिखा रहा हूँ जो सामने पत्थर के ऊपर स्केल के सहारे कुछ फलियाँ पड़ी देख रहे हैं आप, ये बराबर एक फिट की स्केल है, बारह इंच की। मैंने मेरे खेत में जो सोगरी की मेड़बंदी के सहारे कुछ पौधे लगाए थे, उसमें मैंने फूल आने से पहले स्टोन कल्चर का छिड़काव किया था और फूल आने के पहले स्टोन कल्चर का छिड़काव करने के बाद एक वेस्ट डिकम्पोजर का स्प्रे कोरा किया, उसके साथ कोई न्यूट्रिएंट नहीं मिलाया। फिर जब दूसरा उसके ऊपर फूल आ गए, तब दूसरा स्प्रे फिर मैंने स्टोन कल्चर का किया। तो परिणाम में पाया यह गया कि सोगरी की लंबाई, जो फली की लंबाई एकदम अचंभा करने वाली बढ़ी। मैं आपको एक फली ये जो दिखा रहा हूँ, देखिए मैं कुछ फलियाँ आपके सामने इसको खोल के दिखाने का प्रयास कर रहा हूँ। इसकी लंबाई देखिए आप, आठ से बारह इंच है। कई ऐसी फलियाँ हैं जो कि बहुत लंबी हैं। देखिए अब स्केल के सहारे इसको रख के मापते हैं। ये यहाँ स्केल है, यहाँ अब देखते हैं ये कितनी लंबी है। यहाँ इस स्केल के ऊपर रखने के बाद मापते हैं तो बराबर 30 सेंटीमीटर लंबी है। आप देख सकते हैं 30 सेंटीमीटर। इसको सीधी देखिए, इसको सीधी मापते हैं तो बराबर 30 सेंटीमीटर की लिकेरी पे जाके अटकती है। यहाँ देखिए, यानी कि मेरे इस वीडियो को बनाने का मकसद है कि आप किसी भी फसल में जो आप चाहे बागवानी कर रहे हैं या फिर कोई भी फसल कर रहे हैं उसमें आप वेस्ट डिकम्पोजर के साथ न्यूट्रेंट जो बनाते हैं उसमें पत्थरों का घोल ज़रूर बनाएँ, क्योंकि पत्थरों के घोल को 20 दिन लीचिंग कराने के बाद उसके अंदर से जो तत्व निकलते हैं वो 108 से 112 होते हैं। फसल को पूर्ण न्यूट्रेंट देता है और फसल की जो फली बनी है, देख सकते हैं आप, अचंभा करने वाली। जो हम हमारे खेत में इससे पहले जो फसल यही लगाते थे, यानी कि सोगरी की जो फसल लगाते थे, जिसकी फली छः इंच, साढ़े छः इंच हद हो गई तो सात इंच तक जाती थी, लेकिन ये बार, इस बार तो बहुत ही चमत्कार देखने को मिल रहा है। बराबर आप देख सकते हैं, यहाँ तक अंतिम शोर और यहाँ शुरुआती शोर जो है सोगरी का, वो 30 सेंटीमीटर तक बढ़ गई है और इसका स्वाद भी बहुत बेहतर है। देखिए, ये जो ब्लैकनेस इसके अंदर आई है, हरे, हरी फली के अंदर जो ब्लैकनेस देख रहे हैं, ये नेचुरली तत्व है इसके अंदर। देखिए, अब इसको मापते हैं, ये 28 सेंटीमीटर है। ऐसे यानी कि कुल मिला के फसल कोई भी हो, अगर आप समय समय पे न्यूट्रेंट, न्यूट्रेंट के साथ स्टोन कल्चर, मैं आपको गारंटी देता हूँ किसान साथियों, अगर आप समय पे फूल आने से पहले, फूल आने के बाद और फल बनते समय अगर आप समय अनुसार स्टोन कल्चर का इस्तेमाल करते हैं तो आपका उत्पादन 100% बढ़ेगा। जैसे कि मैं आपको प्रत्यक्ष दिखा रहा हूँ स्केल के सहारे, ताकि किसी को भी असमंजस न हो कि वास्तव में वेस्ट डिकम्पोजर कमाल करता है या नहीं करता है। देखिए, कुछ फलियाँ मैंने इकट्ठी कर रखी एक ही पौधे की। आप इसकी लंबाई, जब इसको खाया जाता है, यानी कि कच्चा खाएँ या इसको सब्जी बना के खाएँ, तो इसका टेस्ट बहुत लाजवाब है। खेत भी सुधर रहा है, उत्पादन भी सुधर रहा है और फसलों के अंदर जो गुणवत्ता है वो बदल रही है, इसके जो पोषक तत्व उसमें बढ़ोतरी हो रही है। और अगर इसको बाज़ार में बेचे तो किसान साथियों, अभी देखिए इतनी लंबी होने के बाद भी एकदम कच्ची, एकदम कच्ची जक है, यानी कि अभी पकी हुई भी नहीं है। अगर इसको दो चार दिन और छोड़ दे तो इसकी बीज आसानी से बन सकती है। और मैं आपको बता दूँ, इस एक फिट जैसी फलियाँ, इसका हम पीछे जो पौधे बचे हैं उन पौधों के ऊपर जो अंतिम में फलियाँ बचेगी, एक फीट से लेकर दस इंच, ग्यारह इंच, बारह इंच तक की जो भी बचेगी, उनको हम स्टोरेज करके रखेंगे, उसका बीज रखेंगे, ताकि आने वाली सीजन में, आने वाली समय में इसका बीज हम फिर से लगाएँगे अपने खेत में, बाज़ार से नहीं लाएँगे, ताकि गुणवत्ता वापस बनी रहे। बाज़ार में कई तरह के जो सीड्स आते हैं, उनके ऊपर कई तरह के कवर चढ़ाए होते हैं जो कि नुकसानदायक है, कई तरह के कीट उसके ऊपर अटैक करते हैं और इसके ऊपर पत्थरों का गोल समय समय पे इस तरह स्प्रे करने के बाद ये भी परिणाम रहा कि अभी तक आज 26 जनवरी है, आज तक इस फ़सल के ऊपर एक भी कोई तरह का कीट प्रकोप नहीं हुआ। अक्सर यहाँ दिन बदलते बदलते अब जैसे मौसम हो रहा है बदलने वाला तो संक्रांति के बाद सोगरी की फ़सल पर बहुत ज़्यादा मैला, जो छोटा हरा और काला रंग का माहू होता है, बहुत अटैक कर जाता है। लेकिन समय पर ध्यान रखने व समय पर उचित न्यूट्रिएंट देने से फ़सल भी अच्छी हुई, फ़सल पर कोई भी तरह का कीट भी नहीं है, खाने में ये बहुत स्वादिष्ट है। तो किसान साथियों, अंत में मैं आपसे इतना ही कहना चाहूँगा, आप कुछ भी करें लेकिन जैविक खेती वेस्ट डिकम्पोजर के साथ करें। मैं आपको पूर्ण विश्वास देता हूँ और गारंटी देता हूँ, अगर आप समय समय पर सभी तरह के न्यूट्रिएंट, हाँ ये बात ज़रूरी है, थोड़ी सी मेहनत को बढ़ानी आपको पड़ेगी और तन मन धन से अगर आप मिट्टी को सुधारने में लगोगे, जैसे ये मेरे खेत का उत्पादन मुझे मिल रहा है, आपको भी मिलेगा। अधिक जानकारी के लिए आप मेरे से संपर्क कर सकते हैं। मेरे व्हाट्सअप नंबर है, आप ज़्यादातर व्हाट्सअप ही करें तो उचित रहेगा, क्योंकि असंख्य फ़ोन मेरे पास आते हैं। मैं हर किसी को अपना प्रत्युत्तर नहीं दे पाता हूँ फ़ोन पे। मुझे कई तरह की बागवानी को भी देखना होता है, किसानों को भी संभालना होता है। और अंत में मैं मेरे नंबर दे देता हूँ व्हाट्सअप, ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो मुझे व्हाट्सअप करने में। Nine four six one six nine one nine double four. नमस्कार। अंत में आप सभी को फिर से कहता हूँ, तुम मुझे खेत दो, मैं तुम्हें रसायन से मुक्ति दूँगा। किसानों, रसायन छोड़ो। नमस्कार।